हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का वेलकम है आपके अपने इस चैनल पे। सो, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है फॉर political science. आप टॉप सेंट्रल यूनिवर्सिटी टारगेट कर रहे हो, जैसे कि हम लोग इस वीडियो में बेसिकली बात करेंगे JNU के लिए, BHU के लिए, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली ड्यू के लिए और यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद के लिए, ठीक है। तो अगर आप ये सारी यूनिवर्सिटी टारगेट कर रहे हो तो आज का ये वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो में जो हम आपको कट ऑफ बताने वाले हैं, ऐसा नहीं है कि अगर हमने आपको 220 बता दिया तो 220 पे ही कट ऑफ जाएगी। यहाँ पर आप लोगों का जो रेस्पॉन्स है जो आया है उसके बेसिस पे, लास्ट ईयर का जो कट ऑफ है उसके बेसिस पे, प्लस में इस साल जो आपका पेपर हुआ है वो किस तरीके का पेपर हुआ है, you know very well, तो उन्हीं सारी चीज़ों को एनालिसिस करके ये जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो आपको बताई जा रही है। हो सकता है थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी आ जाए जब आपकी फाइनल कट ऑफ आपको देखने को मिले, बट अगर आपके मोटा माटी इतने मार्क्स है तो आपको ऑलमोस्ट जो है यहाँ पे इन सारी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन मिल सकता है। देखिए एक चीज़ और क्लियर कर देता हूँ कि जब आपकी पहली कट ऑफ आएगी, जब आपकी फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट निकलेगी तो जो है सबकी हाई कट ऑफ जाएगी। एक JNU को छोड़ दीजिए, इनकी तो सेकंड आए चाहे थर्ड आए आपको हाई ही देखने को मिलती है, ठीक है। बट अदर जो यूनिवर्सिटी है उनमें आपको कट ऑफ धीरे धीरे यहाँ पर कम देखने को मिलेगा, चाहे फिर BHU हो, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली हो या फिर यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद हो। इसका भी जो पहला कट ऑफ जाएगा वो हाई ही जाएगा, हो सकता है सेकंड कट ऑफ में भी आपको इसका हाई देखने को मिले, लेकिन अगर और कट ऑफ आता है तो फिर इसका भी आपको थोड़ा कम देखने को मिलेगा। बाकी JNU में तो हर कोई चाहता है कि जो है उसको एडमिशन मिले, तो जिसके कम नंबर भी है वो भी कई बार ट्राई करता है कि मिल जाएगा एडमिशन, अप्लाई तो कर देते हैं, ठीक है। तो ये आपका रहेगा सीन। अब देखिए कट ऑफ का ऐसा है कि सबसे पहले पेपर के बारे में बात कर लेते हैं कि जो आपका पेपर हुआ है यहाँ पर, ठीक है, जो political science का भी पेपर हुआ है उसका आंसर की आया है, तो उसमें लगभग 3 से 4 क्वेश्चन हमें लग रहे हैं कि वो ड्रॉप होंगे, ठीक है। 3 से 4 क्वेश्चन जो है वो आपके ड्रॉप होंगे। मीन्स अगर 4 क्वेश्चन आपके ड्रॉप होते तो सीधे सीधे आपके 16 नंबर जो है वो प्लस हो जाएंगे, ठीक है। 16 मार्क्स जो है वो आपके क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे। अब यहाँ पर अगर अभी आपका स्कोर 200 है तो अगर 16 नंबर ये प्लस हो जाएगा तो 216 नंबर पे हम कह सकते हैं कि आपकी कट ऑफ जाएगी। तो अभी आपकी फाइनल कट ऑफ नहीं जो है वो बन पाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर अगर ये 4 कट प्लस हो जा रहा है, इसके अलावा आपने 1-2 Question challenge भी किए होंगे जो कि चैलेंज लाइक थे, तो लगभग 5 क्वेश्चन का आप एवरेज मान के चलिए तो 20 नंबर जो है वो प्लस होने वाले हैं कई स्टूडेंट के, ठीक है। 20 मार्क्स जो है वो आपके प्लस होने वाले हैं। आप जितना भी आपका स्कोर है, चाहे 200 हो, चाहे आपका 220 हो, चाहे आपका 180 हो, तो आप 200 ये 20 नंबर जो है आप एक्स्ट्रा मान के चल सकते हैं, क्योंकि लगभग ड्रॉप या फिर आपने चैलेंज किए वो एक्सेप्ट होते हैं, तो 20 मार्क्स आपके प्लस यहाँ पे श्योर है कि होने हैं। तो अगर उन 20 मार्क्स को भी हम लोग ऐड करके चले तो फिर आपका कट ऑफ कितना लगभग यहाँ पर जा सकता है political science के लिए।
अगर हम लोग JNU के लिए बात करें तो सबसे पहले हम लोग जनरल कैटेगरी के लिए बात करते हैं, फिर हम लोग बात करेंगे ईडब्ल्यूएस के लिए, फिर हम लोग बात करेंगे ओबीसी के लिए, फिर हम लोग बात करेंगे एससी के लिए, फिर एसटी के लिए। अब इसके अलावा भी यहाँ पर डिफेंस कैटेगरी होती है JNU में, पीडब्ल्यूडी वाले स्टूडेंट होते हैं उनके लिए अलग रिजर्वेशन होता है, तो उनको तो आराम से सीट मिल जाएगा, उनके नंबर कम भी है क्योंकि उनकी कट ऑफ कम जाती है, हर साल कम जाती है, तो उनको तो एडमिशन मिल जाएगा। बट कंपटीशन क्या है, कंपटीशन बस यहीं पे है, जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी इन सब में है, एससी एसटी में, ठीक है। तो अगर हम लोग जनरल की बात करें तो अगर आपके 240 प्लस मार्क्स है तो आपको आराम से JNU मिल जाना चाहिए, अगर अभी तक के एनालिसिस की हम लोग बात करें तो। वहीं अगर आप ईडब्ल्यूएस की बात करेंगे, मैं बात कर रहा हूँ गाइज यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट की, पीओलम की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। पॉलिटिकल साइंस की बात कर रहे हैं जिसमें कि आपके तीन कोर्स है, एक तो बेसिकली एक तो पीआईएसएम है, एक आपका आईआर है, ठीक है, आईराम जिसको बोलते हैं, और तीसरा आपका पीओलम है, ठीक है। तो मैं इन्हीं की बात कर रहा हूँ जो आपका कोड है H U Q P eighteen. कोई कंफ्यूज मत हो जाना कि सर ये किस सब्जेक्ट का बता रहा हूँ, मैं पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ। तो अगर आपका 240 प्लस है तो आपको लगभग JNU में एडमिशन मिल जाएगा। पिछले साल भी कई लोग बोल रहे थे कि नहीं इतना कम नहीं जाएगा, इतना ज़्यादा जाएगा कट ऑफ, पी I S M का इतना जाएगा, I R का इतना जाएगा। बट अगर एनालिसिस को देखें तो उसके बेस पे लग रहा है कि 240 अगर आपका प्लस है तो आपको एडमिशन मिल जाना चाहिए। अब आप कहोगे कि सर कई स्टूडेंट है जिनके 260 नंबर भी है, तो 260 नंबर वाले ज़्यादा स्टूडेंट तो नहीं होंगे और सारे स्टूडेंट JNU जाते हैं, ये मैं बिल्कुल नहीं बोलूँगा, क्योंकि हम लोग तो आपको कितने सालों से यहाँ पे गाइड करते आए, तो हमने ये भी देखा है कि जिसके हाईएस्ट मार्क्स होते हैं ना, वो स्टूडेंट जिसका मन नहीं है JNU जाने का वो नहीं जाएगा ना। वो अगर BHU में जाना चाहता है, उसके भले ही टॉप रैंक 1 थी, लेकिन उसको JNU जाना ही नहीं है तो क्यों वो कट ऑफ बढ़ाएगा, उसको BHU जाना तो वो BHU ही जाएगा, समझ रहे हो। तो ज़्यादा स्टूडेंट नहीं होंगे, क्योंकि आपने देखा होगा कि इस साल लगभग तीस हज़ार के आसपास स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया, तो तीस जो तीस हज़ार सारे स्टूडेंट है वो तो सारे के सारे जो है उस हिसाब से नहीं दिए कि उनको करना ही करना है, तो आधा कंपटीशन तो आपका निकल जाता है बाहर, आधे स्टूडेंट बचते हैं। अब उनमें भी तो तैयारी करने वाले होते हैं, सेल्फ स्टडी करके पेपर देते हैं, तो वो सारी चीज़ें, ठीक है। तो लगभग अगर 260 वाला स्टूडेंट है तो 260 वाले स्टूडेंट के हिसाब से कट ऑफ नहीं बनेगी, समझ रहे हो। तो अगर आपका 240 भी है ना तो भी आपको एडमिशन मिल जाएगा, अगर 45-50 है तो मिलेगा ही मिलेगा ऑब्वियसली। ऐसे अगर हम लोग ईडब्ल्यूएस की बात करेंगे तो ईडब्ल्यूएस में आपका लगभग मैं मान के चल रहा हूँ कि 235 प्लस नंबर है तो मिल जाएगा आपको एडमिशन, ठीक है। वहीं अगर ओबीसी की बात करें तो गाइज ओबीसी का कई बार जो है ज़्यादा भी चला जाता है, लेकिन फिर भी अगर आपका 235 प्लस मार्क्स है तो आपको यहाँ पर एडमिशन मिलने के पूरे पूरे चांस है। वहीं अगर एससी की बात करें तो अगर आपका 210 प्लस मार्क्स है तो आपको एडमिशन मिल सकता है तीनों कोर्स में से किसी न किसी में, ठीक है। वहीं अगर एसटी की बात करें तो वन एक सौ नब्बे भी अगर आपके मार्क्स है, सॉरी एक सौ नब्बे भी अगर आपके मार्क्स है तो भी जो है आपको यहाँ पर एडमिशन मिल सकता है एसटी कैटेगरी में। अब बाकी पीडब्ल्यूडी या फिर डिफेंस कोटा वाले स्टूडेंट है तो उनका तो खैर कम भी होता है तो भी उनको मिल जाता है। तो अगर अभी की हम लोग बात करें, अभी तक के एनालिसिस की बात करूँ मैं, तो ये मैं हम लोग मोटा माटी मान के चल रहे हैं कि अगर आपका इतना मार्क्स आ रहा है तो शायद आपको एडमिशन JNU में मिल सकता है। आपको क्या लगता है, आपका क्या ओपिनियन है कि कम जाएगी ज़्यादा जाएगी, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अभी हमने एनालिसिस करके जो चीज़ें रखी है आपके सामने उसके बेस पे आपको बताने का प्रयास किया है। बाकी JNU में ऐसा है कि देखो कट ऑफ का क्या है कि जैसे किसी ने फर्स्ट पे पीओलम को रखा या फिर किसी ने आईआर को रखा या पीआईएसएम को रखा, तो अब यहाँ पर क्या होता है कि चॉइस वाइज होता है। जैसे फर्स्ट चॉइस पे ज़्यादा हाईएस्ट कट ऑफ वाले रख दिए तो उस सब्जेक्ट का ज़्यादा चला जाएगा, और अगर कम रखा है तो फिर कम चला जाएगा, इस तरीके से बनेगा। लेकिन फिर भी मोटा माटी मैंने बताने का प्रयास किया है आपको कि अगर इतने मार्क्स आपके हैं तो श्योर सिलेक्शन है आपका, मतलब चांसेस है पूरे पूरे होने के। बाकी आपका स्कोर कार्ड आने के बाद एक बार और हम लोग देख लेंगे। आप लोग काफ़ी बोल रहे थे कि आ, एक बार सर कट ऑफ पे वीडियो बना दीजिए, तो मोटा माटी हमने आपको बताने का प्रयास किया है। बाकी आप अपना ओपिनियन भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं guys. Okay, so thank you so much ये वीडियो देखने के लिए।